पहिले पहिल हम करीली छठी मैया भरत तुम्हार, छठी मैया भरत तुम्हार। करी हो क्षमा छठी मैया, भूल चूक गलती हमार, भूल चूक गलती हमार। गोदी के बालकवा को दी हो छठी मैया ममता दुलार। पहिले पहिल हम करेली छठी मैया बरत तुम्हार, छठी मैया बरत तुम्हार। हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आप सभी को छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि नहाए खाए किस दिन करना है, किस दिन खरना है और किस दिन सुबह का अर्घ और शाम काल का अर्घ आपको देना है और कौन सी वह तीन चीज़ें हैं जिन्हें आपको भूल कर भी नहीं खाना है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि छठ जो व्रत है वह बहुत ही कठिन व्रत है और ये महापर्व है और काफ़ी ज़्यादा ये कठिन होता है, तो सभी लोग इस व्रत को नहीं कर पाते हैं। और ऐसा भी मानना है कि छठ व्रत कुंवारी कन्याएँ लड़कियाँ नहीं करती हैं, इस व्रत को महिलाएँ ही करती हैं और जिनके संतान है या जिनके संतान नहीं है वो संतान प्राप्ति के लिए इस व्रत को करती हैं। तो छठ पूजा का व्रत आप किस तरीके से उठाएंगे, इसके नियम क्या हैं, ये हम आपको बताएंगे। जो कन्याएं और औरतें व्रत करना चाहती हैं, ऐसा माना जाता है कि वो एक मन्नत की तरीके से मानती हैं और उसके बाद इस व्रत को उठा लेती हैं। या फिर कहीं-कहीं पे ऐसा होता है कि आप स्वस्थ नहीं हैं, बहुत बूढ़े हैं, आपसे ये व्रत नहीं हो पा रहा क्योंकि यह व्रत बहुत कठिन होता है, तो वो व्रत क्या करती हैं, दूसरे को दे देती हैं। तो किस तरीके से देती हैं, तो सबसे पहले हम आपको ये बता देते हैं कि जो व्रत नहीं रह पाती हैं और उन्हें देना है तो सबसे पहले व्रत को आप उस दिन रखेंगी और उसको भी रखवाएंगी जिसको आप देना चाहती हैं। आप अपनी बहन, बेटी, बहू किसी को भी यह व्रत दे सकती हैं। तो आपको व्रत रखना है और साथ में उनको भी यह व्रत रखना है। और जितना आप पूजा का सामान इस्तेमाल करती हैं, जो भी आप सूप में डाले में रखती हैं, वो आपको व्रत के बाद जितना भी सामान होता है आपको उसको दे देना है जिसको आपने व्रत रखवाना है और जिसे आपको यह व्रत देना है। तो छठ देने के लिए कभी-कभी लोग खुद से ही व्रत रखकर या छठ का व्रत बहू बेटी को इस तरीके से दे सकते हैं या कुछ लोग पंडित जी को बुलवा कर उनके द्वारा पूजा पाठ करवाने के बाद इस व्रत को दूसरे को देते हैं। डाले में जितना सामान होता है वो सारी चीज़ें उन्हें दे देते हैं और अगली बार से वह यह व्रत उठा लेती हैं। या फिर किसी किसी लोगों को क्या होता है कि छठ पूजा को देखते हैं और उसमें मन्नत मांगते हैं कि मेरा भी ये काम हो जाए तो हम भी इस व्रत को उठा लेंगे। इस तरीके से भी लोग उठा लेते हैं। जो लोग नहीं करते हैं, वो लोग भी इस तरीके से उठा सकते हैं। अगर करने की इच्छा है, आप चाहती हैं कि छठ की पूजा हम भी करें तो आप इस तरीके से मन्नत मांग कर और अगले साल छठ की पूजा का व्रत उठा लेती हैं और छठ मैया की पूजा करती हैं। तो इस तरीके से छठ पूजा उठाई जाती है। अगर आप स्वस्थ हैं, किसी कारणवश आप व्रत नहीं रख पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा बीमार हैं या बहुत ज़्यादा बूढ़े हैं, आपसे उतना नहीं हो पा रहा है तो आप अगर कोई लेने वाला नहीं है तो भी आप इसको छोड़ सकते हैं। आपको क्या करना है कि व्रत उस दिन रखना है छठ पूजा का, उसके बाद डाले में आप जितना भी सामान लेते हैं भगवान को प्रणाम करके आप पानी में ही उसको प्रवाह कर दें। इस तरीके से भी आप छोड़ सकती हैं। अगर कोई लेने वाला है तो आप उसको भी दे सकती हैं। इसके लिए आप अपने पंडित जी से भी बात कर सकती हैं, उनसे भी सलाह ले सकते हैं और उनसे पूजा पाठ करवाने के बाद एक प्रकार का जो उद्यापन होता है, उस तरीके से उद्यापन करके आप इस व्रत को छोड़ सकती हैं। तो छठ तीन प्रकार की होती है, एक छोटी छठ, एक बड़ी छठ और एक खरना बोलते हैं। तो कुछ लोग बड़ी छठ पर ही केवल पूजा करते हैं, बाकी खरना और छोटी छठ का पूजन नहीं करते हैं, केवल बड़ी छठ का ही पूजन करते हैं। तो आप चाहें तो अपनी श्रद्धा के हिसाब से छोटी बड़ी दोनों उठा सकते हैं, या आप चाहें केवल बड़ी छठ की ही पूजा कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी व्रत उठाओ उसको अच्छे से ना कर पाओ तो अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा सा मन में अजीब सा लगता है। इसलिए जो आप व्रत कर सकती हैं, जो पूजा आप कर सकती हैं, वही पूजा कीजिए। तो आइए आप जानते हैं कौन सा खरना है और नहाए खाए के बारे में क्या है। तो इस बार छठ पूजा का महापर्व 28 अक्टूबर को मनाया जाएगा, जिसे नहाए खाए से शुरुआत होती है। दोस्तों, इस बार छठ महापर्व की शुरुआत 28 अक्टूबर को होगी। तो इस दिन क्या करती हैं महिलाएँ? इस दिन महिलाएँ पवित्र नदी या तालाब में स्नान करती हैं। उसके बाद नई साड़ी और जेवर गहना खूब अच्छे से तैयार होती हैं, साग श्रृंगार सारा करती हैं। उसके बाद भगवान सूर्य की पूजा करती हैं। इस दिन भोजन के दौरान कद्दू की सब्जी खाई जाती है। वहीं दूसरे दिन को खरना कहा जाता है दोस्तों। तो इस बार खरना 29 अक्टूबर को मनाया जाएगा। इस दिन सूर्य अस्त के बाद गुड़ और दूध वाली खीर को भगवान का भोग लगाने के बाद आप भी प्रसाद के रूप में खाएँगे। तो इसके बाद बड़ी छठ का शुरुआत होता है। दोस्तों, इसमें निर्जला उपवास महिलाएँ रखती हैं। छत्तीस घंटे की यह व्रत होती है जिसमें निर्जला रखना होता है। तो यह बहुत ही कठिन व्रत होता है, इसीलिए सभी लोग इस व्रत को नहीं कर पाते हैं। तो इस बार तीस अक्टूबर को छठ पूजा मनाई जाएगी। इस दिन डूबते हुए सूर्य को पहला अर्घ दिया जाता है। छठ पूजा का समापन कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी के दिन होता है, वो भी सूर्य उदय के बाद। इस बार सप्तमी तिथि 31 अक्टूबर को पड़ रही है दोस्तों। इस दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ देते हुए व्रत का समापन किया जाता है। व्रत में इन नियमों का ज़रूर पालन करना चाहिए। सबसे पहले तो आप कोई भी व्रत रखते हैं तो साफ़ सफाई का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। स्वच्छ कपड़े पहने हो, कोई भी जूठी चीज़ ना हो। घर के सदस्यों को भी पवित्र स्वच्छ रहना चाहिए ताकि वो भी अगर आपकी पूजा में शामिल होते हैं तो अशुद्ध ना हो कोई भी चीज़। तो दोस्तों, कोई भी आप पूजा करते हैं उसको श्रद्धा भाव से साफ़ सुथरा और अच्छे से विधि पूर्वक करते हैं तभी आपको उसका फल अच्छा मिलता है। क्योंकि दोस्तों, वैसे तो सभी व्रत में बहुत ही शुद्धता और पवित्रता का महत्व होता है, लेकिन इस व्रत में खास करके आपको इन चीज़ों का ज़रूर ध्यान देना है। इसके लिए आप सबसे पहले घर की साफ़ सफाई करें, उसके बाद नदी या तालाब में या किसी तीर्थ स्थान पर जाकर स्नान करने से ज़्यादा अच्छा रहता है। विधान तो यही है, बाकी अगर आप नहीं जा पा रहे हैं तो घर में गंगा जल डालकर आप स्नान कर सकते हैं। ध्यान रहे, खाना बनाते वक्त किसी भी जूठी चीज़ या किसी भी वस्तु का इस्तेमाल ना करें। यहाँ तक कि जो घर वाले हैं उनको भी इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा साफ़ सफाई रखना चाहिए और इस प्रकार से विधि पूर्वक छठी मैया का पूजा करना चाहिए। तो दोस्तों, ये हो गई सारी बातें हमने इस वीडियो में एकदम क्लियर कर दी है और आशा करते हैं कि आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। और अगर आपको यह दी गई जानकारी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नया नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जय छठी माई की। आप सभी को एक बार फिर से छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं।